Hello everyone, आज का big update है मेरे उन सभी viewers के लिए जो competitive exam की तयारी कर रहे हैं तो friends, चलिए हम continue करते हैं आज की अपनी पहली स्रीच को देखिए उत्राखंड का इतिहास सबसे पहला topic है हमारा जिसमें पहला question पूछा गया है, देखिए महा भारत में कुणिन्द नरेस किस नाम से जाने जाते थे देखिए कुणिन्द नरेस पूछा जा रहा है ठीक है और ये question आपसे PCS 2016 में भी पूछा गया है तो friends देखिए इनको जाना जाता था द्विजिस रेस्ट के नाम, option C इसका correct answer होगा next question है उत्तरकासी का एतिहासिक नाम क्या है, देखिए ये भी PCS 2016 में पूछा गया है तो ये तो आप सभी जानते ही होंगे, right answer होगा option D बाड़ा हाट next question है, गड़वा सर्व दलित परिसत का गठन 1928 में किया गया था देखिए पहले तो आपको याद रखना है कि जो सर्व दलित परिसत था, इसका गठन कब किया गया था 1928 में किसके द्वारा किया गया, अगर पूछा गया है, तो right answer होगा, जैनन भारती जी द्वारा, ठीक है, option C's का correct answer होगा अगला question दिया गया है, अल्मोडा सिकों में उल्लेखित नाम है, देखिए PCS 2012 में पूछा गया question है अल्मोडा सिकों में उल्लेखित नाम, सिवदद, सिवपालिद और हरिदद का था, ठीक है, तो option C's का correct answer होगा friends देखे, आप सभी के साथ, मैं ये practice set इसलिए share कर रही हूँ, ताकि आप सभी को अपनी तयारी का अनुभव हो सके तो आपकी तयारी आई, hope अच्छी चल रही होगी, आप लोग question solve करें और score बताएं कितना आपने gain किया next question है, छटी साथवी इसवी में नागवन्स के अस्तित्तु का पता हिमाले के किस भाग में मिलता है देखे, छटी और साथवी इसवी में नागवन्स का पता पुछा जा रहा है, तो ये मिलता है मध्य हिमाले में, ठीक है, option 20 का correct answer होगा next question है, देखे, मध्य हिमाले में छटी साथवी इसवी में नागवन्स के अस्तित्तु की जानकारी प्राप्त होदी यानि कि कौन से लेक से हमें पता चलता है नागवन्स का, तो right answer है देखे, गोपेश्वर, त्रिसूल लेक से पता चलता है, ठीक है, option ने इसका correct answer होगा next question है, निम्रकित में किस चंद राज़ा ने अकबर के अधीनता सुईकार कर कुमाओं को एक करद राज़ी बना दिया, देखे, करद राज़ी किस ने बनाया आपसे पूछा जा रहा है, तो इसका right answer है, option C, रुद्र चंदर ने बनाया था, ठीक है next question है, किस पवार वंसी सासक के समई, सिखों ने 1775 और 1778 में दो बार आकरमन किये थे, देखे, 1775 और 78 में आपसे पूछा जा रहा है, दो बार आकरमन किये थे, तो इसका right answer है, option B, ललित साह के सासनकाल में, ठीक है, option B, इसका correct answer होगा next question दिया गया है, पवार, जिसे परमार वंसी भी बोला जाता है, आप सभी जानते ही है, कि सस्तापकों के संदर्ब में क्या सही नहीं है, देखे, कौन सा, इसमें, option सही नहीं है, पवार वंसी के सस्तापक के बारे में पूछा जा रहा है, पहला है, देखे, विलियम्स की व प्रथक उत्राखंड राज्य को सरब्थम भाजपा रास्ट्री पार्टी ने समर्थन दिया यह राइट है सेकिन है लाल किले के प्राचिर में सरब्थम प्रधानमंत्री देव गौड़ा ने उत्राखंड के गठन की घोषना की थी यह राइट है नेक्स्ट है वाम पंति गठन उत्राखंड मुक्ती मोर्चा का गठन 1998 में किया गया देखिए 1998 में नहीं किया गया था ठीक है कमेंट करके आप लोग ज़रूर रताना अगर आपने यह टॉपिक पड़ा है तो आपको आंसर पता भी होगा नेक्स्ट है उत्राचल प्रथक राजी की मांग सरब्थम प्रथम स्वाधिंता संग्राम सेनानी किसे माना जाता है देखिए बहुत important question है कई बार exams में पूछा भी जाता है और PCS 2004 में पूछा गया उसके बार कई बार यह question repeat भी होगा है ठीक है ग्रुप C के exam में भी यह पूछा गया है तो स्वाधिंता संग्राम सेनानी पहला माना देखिए इतिहासकार सबसे ज्यादा प्रमानित मानते हैं ब्रेनेट तथा विलियम्स की वनसावली को ठीक है next question है 1990 में उत्राखंड करांती दल के विधायक के रूप में उत्तर प्रदेश विधान सभा उत्तराखंड राजी से संबंदित प्रथम प्रस्ताव निम्न में स किसने रखा था देखिए पहला प्रस्ताव उत्राखंड के संबंद में किसके द्वारा रखा गया था पूछा जा रहा है तो राइट आंसर है ऑपसंसी जस्वंत सी बिस्ट जी द्वारा ठीक है correct आंसर होगा next question है निम्न की तविकलपों में जिसमें राजा और उनकी राजधानी राजभूंगा थी बिल्कुल सही थी इन्होंने अपनी राजधानी राजभूंगा बनाई थी कनकपाल देवलगड दिया गया है ये राइट नहीं है अजयपाल टीर ये भी रौंग है और मानसा दिया गया आपको चात्परुगड ये भी रौंग है तो राइ की हैं देखिए लाल रंग की उकेरी हुई मानवा करती कौन से ओडियार से मिली है लाख ओडियार से ये स्थित है अलमुडा में ठीक है तो ये किस काल की है पूछा गया है तो राइट आंसर होगा कुसान काल की ठीक है नेस विचने अजयपाल से सम्मंदित सूचना मानोदे क नाम ग्रंथ से मिलती है जिसमें कवी ने अजयपाल की तुन्ना निम्न में से किस्से की है तो इनकी तुन्ना की गई है युधिस्टर से ठीक है और इसका राइट आंसर होगा नेस विचने कुमाओं में गुर्खा सासन कब स्तापित हुआ देखे PCS 2004 में पूछा गया है औ देखे कौन सा ऐसा सहजादा था मुगल जिसने स्रीनगर गडवाल में आस्रे लिया था तो इसका राइट आंसर है option D सुलेमान सिको ठीक है option D का करेक्ट आंसर होगा अगला कुश्चिन है गडवाल एंसियेंट एंड मॉडर्न पुस्तक लिखी गई है तो ये बुक लिखी है पाती रामनी option D का करेक्ट आंसर होगा बढ़ते हैं अगले कुश्चिन की ओर अगला कुश्चिन है चात्रगड का राज इस्तिथा देखे इसका राज इस्तिथा चमूली में ठीक है option C का right answer होगा next question है उत्रांचल में प्रिसिद्ध एतिहासिक इस तल गोविसान की next question है उत्रांचल में प्रिसिद्ध सैल गुफा चितर इस्तल लाखो ओडियार इस जिले में इस्तिथा देखे लाखो ओडियार मैंने अभी आपको पहले भी एक क्वेश्चिन में बताय था तो यह अलमोडा में इस्तिथा देखे अलमोडा में और कौन सी गुफाएं हैं य यह सारी ही गुफाएं जो हैं अलमोडा में इस्तित हैं नेक्स विशन है गोपेश्वर के त्रशूल लेख में कुल कितने नाग नरेसों का उलेख मिलता है दीकिए इसमें मिलता है चार नाग नरेसों का उलेख ठीक है ऑप्सन भी इसका करेक्ट आंसर होगा तो फ्रेंज आई होप कि आप सभी के लिए स्रीज हेलपफुल रहा होगा वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक सेर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले थैंक्स वर वाचिंग